गाइस तो इंडिया के स्क्वाड का अनाउंस हो गया है for the upcoming T twenty world cup और लोगों का रिएक्शंस कैसे है इसके ऊपर। तो देखिए, मैंने अपने Instagram और Facebook पे मैंने अपडेट किया था, आपने चेक भी कर लिया होगा ओके कि स्क्वाड में है कौन। तो आज बस एनालिसिस करेंगे कि स्क्वाड में जो है प्लेयर्स, क्या इनका होना ज़रूरी था, क्या कोई और प्लेयर नहीं आ सकता था, इसके ऊपर बात करेंगे ओके। तो लोगों का रिएक्शंस जो मुझे मिले अच्छे नहीं है ओके। लोग थोड़े से दुखी हैं, उन्हें लगता है कि ये जो स्क्वाड है वो उतनी अच्छी है नहीं ओके। और बहुत हद तक मुझे भी ऐसा ही लगता था, लेकिन जब मैंने सोचा इसके ऊपर मुझे पता चला कि हाँ कुछ कमियां हैं, लेकिन एज अ फ़ैन हमें कुछ चीज़ें समझनी पड़ेगी और उसी के ऊपर बात करेंगे। तो देखिए, पहली जो चीज़ है वो है अश्विन को लेकर। अश्विन ने ना जाने कितने सालों से, आई थिंक लास्ट कब उन्होंने इंडिया के लिए टी ट्वेंटी मैच खेला था, राइट। तो अश्विन का इंक्लूजन, ओके, उन्हें क्यों इंक्लूड किया गया? तो देखिए, आपको एक ऑफ स्पिनर चाहिए था, ऑफ स्पिनर जो कि बैटिंग भी कर सके। तो वॉशिंगटन सुंदर जो कि एक चॉइस बनते थे, उनकी फिंगर इंजरी हो गई और वो रूल आउट हो गए आईपीएल से। तो T20 world cup में आना उनका मतलब आप कह सकते हैं इम्पॉसिबल है, राइट। तो इसीलिए अश्विन को चूज़ किया गया, इसी कारण से, नहीं तो मतलब और कोई कारण बनता ही नहीं है, right. Washington Sundar ruled out हो चुके थे आईपीएल से और इसी कारण से T20 world cup के लिए अश्विन को चुना गया, ओके। फिर आप कह सकते हैं स्पिनर्स के ऑप्शन में अक्षर पटेल है। आपको एक लेफ्ट आर्म स्पिनर चाहिए था जो कि बैटिंग भी कर सके। आपके पास कुणाल पांड्या है, आपके पास अक्षर पटेल है। अक्षर पटेल की बॉलिंग काफ़ी इकोनॉमिकल रहती है और टी ट्वेंटी में उनकी बॉलिंग काफ़ी अच्छी होती है, हमने आईपीएल में देखा। तो इसी कारण से अक्षर पटेल को चुना गया ओवर कुणाल पांड्या, राइट। यहाँ पे आप कह सकते हैं अगर एक लेग स्पिनर आपको चुना था तो राहुल चहर की जगह आप युजवेंद्र चहल को चुन सकते थे। ये एक नेगेटिव पॉइंट है, ओके, कि यहाँ पे युजवेंद्र चहल आ सकते थे राहुल चहर की जगह, ओके, क्योंकि राहुल चहर को उतना experience है नहीं, भले उन्होंने आईपीएल में बहुत सारे मैचेस खेले लेकिन एट द international level और T20 world cup के लेवल पे आई थिंक युजवेंद्र चहल यहाँ पे सूट करते थे, ओके। आपने वरुण चक्रवर्ती को पिक किया, अच्छा है, एक मिस्ट्री स्पिनर है, उनका परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छा रहा है आईपीएल में, ओके। यहाँ पे देखिए, ये सारी हमने पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स के ऊपर बातें कर ली कि अश्विन को क्यों पिक किया गया वॉशिंगटन सुंदर की वजह से, अक्षर पटेल को कुणाल पांड्या के ऊपर क्यों पिक किया गया, ओके। तो सारी चीज़ें बातें कर ली यहाँ पे। और जो नेगेटिव पॉइंट्स लोगों के मन में आ रहे हैं और मेरे मन में भी था कि आप कह सकते हैं कि दीपक चहर, ओके, दीपक चहर, शार्दुल ठाकुर और श्रेयस अय्यर, इन्हें एज अ कवर प्लेयर या फिर बैकअप प्लेयर क्यों रखा गया, मेन स्क्वाड में क्यों शामिल नहीं किया गया? तो देखिए, शामिल कर सकते थे हम लोग, अगर शामिल किया जा सकता था, लेकिन आप किसकी जगह करते, आप ही बताइए किसकी जगह करते? आपको 15 मेंबर्स की स्क्वाड चुननी है, आप किसकी जगह इन्हें शामिल करते हैं? आपके पास रोहित शर्मा है, आपके पास के एल राहुल है, शिखर धवन आप कहाँ पे चूज़ करते हैं, राइट। विराट कोहली आपके पास है, फिर सूर्य कुमार यादव है, फिर आप कह सकते हैं ऋषभ पंत है।
तो श्रेयस अय्यर, दीपक चहर नो डाउट बहुत ही कमाल के प्लेयर्स है, शार्दुल ठाकुर भी उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा, लेकिन आप चूज़ करते तो कहाँ पे करते, यहाँ पे जगह खाली है नहीं, राइट। आप ही कह लीजिए, अगर यहाँ पे श्रेयस अय्यर को चूज़ किया गया, मतलब चूज़ किया गया होता और सूर्य कुमार यादव को बाहर बैठाया होता तो फिर भी फैंस नाराज़ होते, राइट। तो किसी एक को तो जाना ही था। तो ये एज अ फैन हमें समझना पड़ेगा कि जो भी पिक किया गया है ये सारे आईपीएल प्लेयर्स है, ओके, इन्हें एक्सपीरियंस है टी ट्वेंटी में खेलने का। तो आप कह सकते हैं अश्विन ने भले ही इंडिया के लिए मैच नहीं खेला international level पे, लेकिन वो एक इंटरनेशनल प्लेयर रह चुके हैं और आईपीएल में भी उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। तो यही चीज़ें हैं कि कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं, लेकिन एज अ फैंस हमें समझना पड़ेगा। ओके, वॉशिंगटन सुंदर अवेलेबल नहीं है, कुणाल पांड्या की जगह अक्षर पटेल का चूज होना ऑलमोस्ट तय ही था क्योंकि उनका इकोनॉमिकल बॉलिंग उन्हें आगे रखता है, ओके। और आप कह सकते हैं कि जो players as a cover player select किया है, शार्दुल ठाकुर, दीपक चहर और श्रेयस अय्यर, उन्हें भी पिक किया जा सकता था, लेकिन किसकी जगह आप करेंगे, जगह पूरी भर चुकी है, राइट। तो एनालिसिस देखिए, एनालिसिस अगर मैं फाइनल रिजल्ट बताऊँ तो हमें लग रहा है कि ये मैच विनिंग टीम नहीं है, स्क्वाड नहीं है, लेकिन ये मैच विनिंग स्क्वाड है। आईपीएल में बड़े बड़े प्लेयर्स ये है और ये T20 world cup में इंडिया को मैच जितवा सकता है। हमें बस पेशेंस रखना पड़ेगा, ओके। जस्ट देखते हैं T20 world cup, ये प्लेयर्स कमाल कर चुके हैं अपने टीम के लिए पहले भी और इस बार भी ये करेंगे, ओके। तो बस इतना ही आपसे शेयर करना था, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो या पॉडकास्ट एपिसोड में। धन्यवाद।